हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं lcm और hcf कैसे निकालते हैं भाग विधि से। तो यहाँ पर मैं गुणनखंड विधि से नहीं, भाग विधि से बता रहा हूँ। तो इसको यहाँ पे इस पे यहाँ पे मैंने पहले आपको बताया है lcm, ठीक, इसी का इधर निकालेंगे hcf। तो पहले lcm को देख लेते हैं। यहाँ पे आपको ऐसी संख्या पहले लेनी होती है, छोटी से छोटी संख्या, जो संख्या दोनों को डिवाइड कर रही हो। तो ये दोनों दो से कट जाएंगे, दो से भाग कर दीजिए चौबीस को कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। और यहाँ पे छत्तीस को भाग करेंगे तो हो जाएगा अट्ठारह। अगर भाग करना नहीं आता तो आप रफ पेज पे भाग कर सकते हैं, ठीक। ये हो गया हमारा बारह। अब फिर ये दो से ही कट जाएगा तो दो छंग बारह और दो नवा अट्ठारह, ठीक। अब देखिए यहाँ पे दो से तो ये कट जाएगा, लेकिन दो से ये नहीं कटेगा, तो तीन से देखते हैं, तीन से ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, तो तीन से इसको काटते हैं, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, ठीक। अब देखते हैं, हमको तब तक काटना होता है जब तक हमको लास्ट में वन ना मिल जाए। तो अब देखेंगे ये दो से कटेगा तो दो कम दो, ये तीन नहीं कटेगा तो तीन को वैसे लिख लेंगे। अभी क्या बचा, यहाँ तो एक आ गया, लेकिन यहाँ पर एक लाना है तो तीन से काट देंगे तो तीन कम तीन। अब लास्ट में एक आ गया, आप छोड़ देंगे। अब जितने भी हमारे गुणनखंड आए हैं ना इधर के, ये जिससे भाग किया है, इनको आपस में गुणा कर लीजिए, जो आएगा गुणनफल वही हमारा क्या हो जाएगा, lcm हो जाएगा। तो आइए करके देखते हैं। एक ये वाला दो, ये इसको उतारेंगे, यहाँ पे सबको गुणे में लिख लेंगे, इस फिर इसको लिख लेंगे, फिर इसको लिख लेंगे। अब सबको आपस में गुणा कर लीजिए, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस क्या हो गया इसका lcm हो गया। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जो है दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह चौबीस, चौबीस तिया है, मैं यहाँ पे गलती से दो बोल दिया था, ये तीन है, तो चौबीस को तीन से गुणा करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सेवेंटी टू, ये बहत्तर आपका आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे चौबीस है, छत्तीस है, इसका निकालना है hcf, ठीक, hcf वो भी भाग से। तो hcf में क्या करते हैं, हमको ऐसी संख्या ढूंढनी होती है जो दोनों को भाग कर सके। तो यहाँ पे क्या है, कैसे करेंगे इसको, दो से पकड़ते हैं, यहाँ पे हो जाएगा बारह, यहाँ पे हो जाएगा अट्ठारह, फिर दो से करेंगे, दो छंग बारह, दो नवा अट्ठारह, फिर दो से करते हैं, दो तिया छः, सॉरी दो से नहीं कटेगा, तीन से कटेगा ये, तो तीन दूनी छः और तीन तिया नौ। अब कोई संख्या क्या ऐसी है जो दोनों को काट सके, नहीं है। तो अब जो ये संख्या इधर है ना जिसे हमने भाग किया है, इसको आपस में क्या करते हैं, गुणा कर लेंगे, दो गुणे दो गुणे तीन, तीन संख्या तो हैं। अब दो दूनी चार, चार तिया बारह, तो बारह हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ये हमारा हो गया hcf। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
यहाँ पर हमने थोड़ी छोटी संख्या ली है तीन और चार का। अगर आपसे lcm पूछा जाए, हमने पहले इसमें निकालेंगे lcm, तो उसको क्या करना है, तीन से काट दीजिए तो तीन एकम तीन, चार को से लिख देंगे, फिर इसको चार से काट दीजिए सीधे, तो एक यहाँ पे एक, एक लास्ट में आ गया, तो गुणा कर लेंगे तीन गुणे चार, ये क्या हो जाएगा बारह, बारह हमारा क्या हो गया lcm हो गया। इसका निकालना है अगर hcf, तो इसमें देखिए कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जो इन दोनों को काट सके सिवाय एक के, एक ये ती, ये हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, तो hcf की वैल्यू क्या हो जाएगी एक, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा एक आ जाएगा। lcm आएगा बारह, hcf आएगा एक, क्योंकि इसके अलावा कोई कॉमन संख्या है ही नहीं जो दोनों को काट सके। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको भाग विधि से hcf और lcm निकालना आ गया होगा। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। दोस्तों आप हमेशा क्वेश्चन को अपने आप सॉल्व किया करिए और जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपको कुछ समस्याएं आएंगी और उन, उनको जब आप उसका सोल्यूशन ढूंढेंगे तो आपकी स्पीड भी बढ़ेगी और आपके सारे डाउट भी क्लियर होंगे। अगर आप सिर्फ क्वेश्चन को देखते रहेंगे और एग्ज़ाम में आप उसको करने बैठेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, तो इसी प्रकार से छोटी-छोटी मिस्टेक आपसे भी हो सकती हैं। तो इसके लिए आप जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। मैथमेटिक्स जो है प्रैक्टिस मांगती है ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.